हाय फ्रेंड्स, कैसे हो सब लोग। आप सभी का मेरे इस यूट्यूब चैनल Nursing Challengers में हार्दिक स्वागत है। मैं आपका दोस्त Subhash Choudhary आज फिर एक नए टॉपिक के साथ शुरुआत करेंगे। बहुत ही अच्छा टॉपिक है और बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। एवरी कंपटीशन एग्जाम में, हर एक कंपटीशन एग्जाम में पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, चाहे कंपटीशन एग्जाम हो, चाहे कॉलेज की एग्जाम हो, चाहे स्किल टेस्ट हो, सब में पूछा जाने वाला एक टॉपिक है जिसकी हम आज बात करेंगे। इसका नाम है biomedical waste management, BMW management. शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, तभी आपको समझ में आएगा।
चलिए स्टार्ट करते हैं आज का topic biomedical waste management. The biomedical waste management and handling rules 1998 and further amendments were passed for the regulation of biomedical waste management. Means biomedical waste management and handling rule 1998 को बना था। इसके लिए 1998 में बायोमेडिकल वेस्ट रेगुलेशन के लिए एक अमेंडमेंट मीन्स संशोधन पारित हुआ था, वो भी 1998 को ही बना था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं इसकी डेफिनेशन की। टू डेफिनेशन आपके सामने है, hospital waste and medical waste. Hospital waste, it refers to all waste, biological और non biological, that is discarded and is not intended for further use. Means hospital waste वो वेस्ट है, वो सभी वेस्ट है जिनमें बायोलॉजिकल और नॉन बायोलॉजिकल दोनों तरह के होते हैं, जो डिस्कार्ड कर दिए जाते हैं, जिनका फर्दर यूज़ नहीं होता है, दोबारा यूज़ नहीं ले सकते। जैसे सिरिंज हुई, आईवी सेट हुआ और सभी प्रकार का वेस्ट जिनको दोबारा यूज़ नहीं ले सकते वो कहलाता है हॉस्पिटल वेस्ट। नेक्स्ट है medical waste. It refers to material generated as a result of patient diagnosis, treatment, immunization of human being and animals. Means वो मटेरियल जो पेशेंट के डायग्नोसिस करने के लिए या ट्रीटमेंट के लिए या इम्यूनाइजेशन के लिए यूज़ में लिया गया है वो होता है मेडिकल वेस्ट। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं sources of health care waste. Means health care waste के कौन कौन से सोर्सेज है जहाँ से हेल्थ केयर वेस्ट डेवलप होता है। फर्स्ट है government and private hospitals, next nursing homes, next physician या डेंटिस्ट ऑफिस और क्लिनिक, नेक्स्ट डिस्पेंसरीज। डिस्पेंसरीज यानी कि जहाँ पर मेडिसिन्स तैयार की जाती है उसे बोलते हैं डिस्पेंसरीज। नेक्स्ट है primary health care centre, next है medical research and training centre, जहाँ रिसर्च वगैरह होती है वहाँ पर भी वेस्ट डेवलप होता है। नेक्स्ट है एनिमल या स्लॉटर हाउसेज, मीन्स कसाई खाने या बुचड़ खाने, जहाँ पर एनिमल्स को मार दिया जाता है उस जगह को बोलते हैं स्लॉटर हाउसेज। नेक्स्ट है लैब या research organisation. Next vaccinating centres, जहाँ पर वैक्सीन्स बनती है वहाँ पर भी वेस्ट होता है। नेक्स्ट है बायोटेक इंस्टीट्यूशंस या प्रोडक्शन यूनिट्स। ये थे कुछ सोर्सेज जहाँ पर हेल्थ केयर वेस्ट बनता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे बायोमेडिकल वेस्ट क्या है, व्हाट इज़ बायोमेडिकल वेस्ट। कुछ इमेज आपको देखने को मिलेगी, ये देख लीजिए। What is biomedical waste. First में दिखाई दे रहा होगा waste sharps, example needles. Second discarded medicines, third human anatomical waste, fourth solid waste, example cotton swabs. ये कुछ बायोमेडिकल वेस्ट के एग्जाम्पल्स है। अभी हम देखेंगे कैटेगरी वाइज कौन-कौन से वेस्ट किस कैटेगरीज में आते हैं और कौन से कैटेगरीज के वेस्ट किस बैग में या डस्टबिन में डाले जाते हैं। अभी हम सब कुछ देखेंगे, आप देखते रहिए कंटिन्यूस, पूरा वीडियो ज़रूर देखें, सभी कुछ समझ में आ जाएगा। Next types of biomedical waste. Biomedical waste के कुछ टाइप्स है, कैटेगरी वाइज है, आप अच्छे से समझे क्योंकि आगे बहुत काम आने वाले हैं। फर्स्ट है कैटेगरी नंबर वन, जिसके अंदर ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट इनको इंक्लूड किया गया है। कैटेगरी नंबर सेकंड जिसमें animal waste. Category number third जिसमें microbiology and biotechnology waste. Category number fourth waste sharps. Category number five discarded medicines and cytotoxic drugs.
Next category number six means solid waste. Next category number seven solid waste. Six में सॉलिड एंड सेवन्थ में solid waste. Category number eight liquid waste. Category number nine incineration ash. Category number ten chemical waste. Chemical waste को कैटेगरी नंबर टेन में डाला गया है। ये थे कुछ टाइप्स ऑफ बायोमेडिकल वेस्ट।
चलिए आगे बढ़ते हैं। ये है schedule categories of biomedical waste का। फर्स्ट में दिया हुआ है वेस्ट कैटेगरी, कौन सी कैटेगरी है। नेक्स्ट है वेस्ट के टाइप, कौन कौन से टाइप्स है जो इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। नेक्स्ट है treatment and disposal, category wise किसका क्या ट्रीटमेंट होगा ये भी साथ में ही दिया हुआ है, तो इसे आप अच्छे से देखें, अच्छे से सुने ताकि इजीली समझ में आ जाए।
फर्स्ट बात करते हैं कैटेगरी नंबर वन की। हमने वैसे देख लिया है, सुपरफिशियल देखा है सिर्फ। अब इनके अंदर डीपली जाएंगे कि कौन कौन से टाइप्स है जो इनके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। फर्स्ट है ह्यूमन एनाटॉमिकल वेस्ट, जिसके अंदर humans, tissues, organs, body parts, ये सब कुछ इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। अब देखते हैं इसका ट्रीटमेंट। इंसिनरेशन या डीप ब्रूअल मीन्स या तो जला देंगे या फिर दफना देंगे, ये दो ट्रीटमेंट है कैटेगरी नंबर फर्स्ट का। नेक्स्ट देखते हैं कैटेगरी नंबर सेकंड, जिसके अंदर एनिमल वेस्ट इंक्लूड किए गए हैं, जिनके अंदर animal tissues, organs, body parts, carcasses, bleeding parts, fluids, blood and experimental animals used in research, waste generated by veterinary hospitals, colleges, discharge from hospitals, animal houses. Means जो कुछ एनिमल वेस्ट है वो सबको कैटेगरी नंबर सेकंड में डाला गया है। इनका जो ट्रीटमेंट है वो होगा इंसिनरेशन या डीब्रूअल, जलाना या फिर दफनाना, वो ट्रीटमेंट है दोनों कैटेगरीज का। नेक्स्ट बात करते हैं कैटेगरी नंबर थर्ड की, जिसके अंदर microbiology and biotechnology waste include किए गए हैं। Waste from clinical sample, pathology, biochemistry, haematology, blood bank, laboratories, cultures, stocks, specimen, micro organism, live और एटेन्यूएटेड वैक्सीन्स वगैरह, ये सब कुछ जो माइक्रोबायोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी से संबंधित जो भी वेस्ट है उस सभी को कैटेगरी नंबर थर्ड में डाला गया है।
इनका ट्रीटमेंट देखते हैं। Disinfection at source by chemical treatment और by autoclaving, microwaving followed by mutilation, shredding and after treatment final disposal in secured landfills और disposal of recyclable waste.
Plastic और ग्लास मीन्स जो डिसइंफेक्शन करना है, जो माइक्रोबायोलॉजिकल या बायोटेक्नोलॉजिकल वेस्ट है उनको डिसइंफेक्ट करेंगे by the chemical treatment, chemical treatment के द्वारा, ऑटोक्लेव के द्वारा, माइक्रोवेव के द्वारा
एंड म्यूटिलेशन और श्रेडिंग के द्वारा।
श्रेडिंग का मीन्स है टुकड़ों में तोड़ना, टुकड़ों में तोड़कर जब ऐसा कुछ कर लेते हैं, डिसइंफेक्शन कर लेते हैं ऑटोक्लेव, माइक्रोवेव इनके द्वारा, तो इनको फिर डिस्पोज करेंगे सिक्योर्ड लैंडफिल्स में और डिस्पोज करेंगे रिसाइकलेबल वेस्ट, जो प्लास्टिक या ग्लास है जो रीयूज़ हो सकते हैं उनको रिसाइकलेबल वेस्ट के थ्रू डिस्पोज करेंगे। कैटेगरी फोर्थ, वेस्ट शार्प्स। आप एक बार पढ़ लीजिए, needles, glass, syringe, syringe with fix needle, scalpel blade, glass etc, जो भी शार्प इंस्ट्रूमेंट है वो सब कैटेगरी फोर्थ में डाले गए हैं, जो यूज़फुल दोनों ही प्रकार से, जैसे यूज्ड और अनयूज्ड शार्प्स, दोनों ही प्रकार से जो भी शार्प मटेरियल है वो सब कैटेगरी फोर्थ में डाले गए हैं। इनको डिसइनफेक्ट करते हैं केमिकल ट्रीटमेंट के द्वारा, डिस्ट्रक्शन करते हैं निडल का बाय द टिप कटर। इसकी टिप जो निडल की टिप होती है उसको कट कर देते हैं बाय द टिप कटर के द्वारा। ऑटोक्लेव करते हैं, माइक्रोवेव करते हैं, मल्टीलेशन करते हैं, श्रेडिंग करते हैं, फाइनल डिस्पोज कर देते हैं through C V W T F या लैंडफिल्स। यहाँ पर म्यूटिलेशन एंड श्रेडिंग दोनों का मीन्स एक ही है, टुकड़ों में तोड़ना। नेक्स्ट बात करते हैं कैटेगरी नंबर फाइव की, जिसमें discarded medicine and cytotoxic drugs include की गई है। Very important question, cytotoxic drugs are included in which category? तो करेक्ट आंसर होगा कैटेगरी नंबर फाइव। अभी हम कलर कोड देखेंगे तब एक बार और देख लेंगे। नेक्स्ट है इसका treatment, disposal in secure landfills और इंसिनरेशन, या तो जला देंगे या फिर सिक्योर्ड लैंडफिल्स में डिस्पोज कर देंगे, ठीक है। नेक्स्ट कैटेगरी नंबर सिक्स, जिसमें सॉइल्ड वेस्ट इंक्लूड किए गए हैं, वो कंटामिनेटेड वेस्ट जैसे blood and body fluids including cotton dressing, soiled plaster cast, linens, bedding, other material contaminated. इनका जो ट्रीटमेंट या डिस्पोजल होगा वो होगा इंसिनरेशन, सिर्फ और सिर्फ जलाना। नेक्स्ट देखते हैं category number seven,
Infectious solid waste. Waste generated from disposable items other than the waste sharps such as tubing, hand gloves, saline bottles with IV tubes, catheters, glass, IV sets, etc. जो भी रबर इंस्ट्रूमेंट्स है या ग्लव्स, कैथेटर जो भी है वो सब कुछ कैटेगरी नंबर सेवन में इंक्लूड किए गए हैं। इनका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे? ट्रीटमेंट करेंगे डिसइंफेक्शन बाय केमिकल ट्रीटमेंट या ऑटोक्लेव या माइक्रोवेविंग या बाय म्यूटिलेशन या shredding and final disposal through registered recycler. Registered recycler के थ्रू फाइनल डिस्पोज किया जाता है। वही मेथड्स है autoclave, microwave, chemical treatment, mutilation या श्रेडिंग, ठीक है। Next category number eight, chemical waste. Chemicals use in production of biological chemical use in disinfection by insecticides etc. वो केमिकल्स जो बायोलॉजिकली या केमिकली यूज़ लिए जाते हैं डिसइंफेक्शन के लिए, इंसेक्टिसाइड्स के लिए, वो केमिकल वेस्ट इंक्लूड किए गए हैं कैटेगरी नंबर एट में। और इनका ट्रीटमेंट भी केमिकल ट्रीटमेंट के थ्रू ही
इनको ट्रीट कर सकते हैं and discharge into drain for liquid and secured landfills for solids. इनको जो ड्रेन करके जो भी केमिकल्स यूज़ लिए गए हैं उनको ड्रेन करके सिक्योर्ड लैंडफिल्स में दफना देंगे। लास्ट जो दो कैटेगरीज बची है वो है नाइन्थ नंबर की इंसिनरेशन आस और जो लास्ट है कैटेगरी नंबर टेन वो है केमिकल वेस्ट। दोनों के नाम याद रखने हैं, उनमें कुछ इतना खास है नहीं। इंसिनरेशन आस में इंसिनरेट करके उनको जो आस मीन्स जो भी राख बची है उनको लैंडफिल्स में दफना देना है। और जो केमिकल वेस्ट है वो वाला ये केमिकल्स वेस्ट जो कैटेगरी नंबर आठ में है वही उनके अंदर टेंथ के अंदर इंक्लूड होगा। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं कलर कोडिंग की। अकॉर्डिंग टू कलर कौन सा वेस्ट किस कलर कोड में कलेक्ट किया जाता है। इसमें से हर एग्जाम में, हर कंपटीशन एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। स्किल टेस्ट में भी इसमें से क्वेश्चन पूछा जाता है। ऐसा कोई स्किल टेस्ट नहीं है जिसमें Biomedical waste management नहीं पूछा गया हो। हर कंपटीशन में पूछा जाता है, इसलिए आप ध्यान से देखें, अच्छे से समझे, अच्छे से पढ़े। इसमें से क्वेश्चन ज़रूर आएगा, ज़रूर मिलेगा आपको एग्ज़ाम में। चलिए स्टार्ट करते हैं। कलर कोड फर्स्ट येलो जो आपको दिखाई दे रहा है, इसमें प्लास्टिक बैग्स, एनाटॉमिकल वेस्ट, मतलब category number one, two, three and six इनको इंक्लूड किया गया है येलो कलर में। इनका जो ट्रीटमेंट है वो होगा इंसिनरेशन या डीप ब्रूअल, या तो जला देंगे या फिर दफना देंगे, ये दो ही ट्रीटमेंट है। नेक्स्ट है रेड, जिसके अंदर डिसइनफेक्टेड कंटेनर्स या प्लास्टिक बैग्स जिनमें category number third, sixth and seventh तीनों कैटेगरीज इंक्लूड की गई है। इनका जो ट्रीटमेंट होगा वो ऑटोक्लेव, माइक्रोवेव और केमिकल्स के थ्रू किया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं ब्लू या वाइट कलर, इनके अंदर plastic bags, puncture proof containers means colour code जो कैटेगरी है फोर्थ, सेवन्थ एंड एट्थ तीनों कैटेगरीज ब्लू में इंक्लूड की गई है। इसमें कैटेगरी एट्थ नहीं दी हुई है, बट मैं बता देता हूँ कैटेगरी एट्थ भी ब्लू में इंक्लूड की गई है। इनका जो ट्रीटमेंट होगा ऑटोक्लेव, माइक्रोवेव, केमिकल और एंड डिस्ट्रक्शन या श्रेडिंग करके इनका ट्रीटमेंट किया जाता है। नेक्स्ट है ब्लैक कलर। ब्लैक कलर में plastic bags category number fifth, ninth and tenth. वैसे मैंने कैटेगरीज बता दी है, वो कैटेगरीज के हिसाब से आप इनके अंदर वेस्ट कंटेनर्स डालें, क्योंकि इनमें जो वेस्ट कंटेनर है उनमें से क्वेश्चन नहीं बनेगा। कैटेगरी वाइज जो मैंने बता रखा है इनमें वो कैटेगरीज के वेस्ट आपको याद रखने हैं, उन्हीं से क्वेश्चन मिलेगा। जैसे एग्जांपल बता देता हूँ, प्लेसेंटा को आप किस कलर कोड के बैग में रखोगे? तो आपका आंसर होगा येलो, क्योंकि category number one human anatomical waste, category number second animal waste, category number third microbiology and biotechnology waste, category number fourth waste sharps, fifth discarded medicine and cytotoxic medicine, sixth soiled waste, seventh solid waste, eight liquid waste, ninth incineration ash, tenth chemical waste. आपको ऐसे ही याद रखना है, तभी आप क्वेश्चन सॉल्व कर पाओगे। नेक्स्ट बात करते हैं black colour plastic bags, category number fifth, ninth and tenth include की गई है ब्लैक कलर में। इनका जो ट्रीटमेंट होगा वो होगा disposal in secure landfills, secure landfills के अंदर इनको दफनाना, ये इसका ट्रीटमेंट है। अभी हम कुछ इमेज वगैरह देखेंगे तो आपको और इजीली समझ में आ जाएगा। कलर कोड की कुछ इमेज मैंने यहाँ इंक्लूड की है। चलिए दो इमेज आपके सामने है, बायो हेजार्ड सिंबल, एक है साइटोटॉक्सिक हेजार्ड सिंबल। ये दोनों एग्जाम्पल बहुत इंपॉर्टेंट है इमेज बेस्ड क्वेश्चन के लिए। आप याद रखें, बायो हेजार्ड के लिए फर्स्ट वाला इमेज है, साइटोटॉक्सिक के लिए सेकंड वाला इमेज है। इमेज बेस्ड क्वेश्चन बहुत पूछे जा रहे हैं आजकल, तो आप ये भी याद रखें क्योंकि इनमें से भी क्वेश्चन आते हैं इमेज बेस्ड क्वेश्चन, इसलिए मैंने यहाँ पर ये दो इमेज आपके सामने रखी है। चलिए हम बात करते हैं अब कलर बैग्स की, जिनके अंदर किस प्रकार का वेस्ट आप डालते हैं। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। नेक्स्ट देखिए colour coding for segregation of BMW। First colour है, सेकंड वेस्ट है, थर्ड ट्रीटमेंट है। मीन्स किस कलर में कौन सा वेस्ट कलेक्ट करेंगे और उसका क्या ट्रीटमेंट करेंगे। फर्स्ट है येलो। ये येलो कलर के जो बैग होते हैं उनमें कौन कौन से वेस्ट कलेक्ट किए जाते हैं, वो है human and animal anatomical waste, next microbiological waste, next soiled waste like as cotton, dressing, linen, bedding etc. जो ये येलो कलर में वेस्ट कलेक्ट किए हैं उनका जो ट्रीटमेंट होता है वो होता है इंसिनरेशन या डीब्रूअल, मीन्स या तो जला देंगे या फिर दफना देंगे। नेक्स्ट है रेड। रेड कलर के जो बैग होते हैं उनमें कौन से वेस्ट कलेक्ट किए जाते हैं, वो होते हैं tubing, catheter, IV sets. Tubing, catheter and IV sets हमेशा रेड कलर के बैग में कलेक्ट किए जाते हैं। इनका जो ट्रीटमेंट कैसे किया जाता है, ट्रीटमेंट इनका by the autoclave, microwave and chemical treatment. Chemical treatment में वन परसेंट हाइपोक्लोराइड सॉल्यूशन से इनको ट्रीट किया जाता है।
नेक्स्ट देखते हैं ब्लू या वाइट। इनके अंदर वेस्ट शार्प्स, जो भी शार्प इंस्ट्रूमेंट है वो सब ब्लू कलर या वाइट कलर में कलेक्ट करते हैं, जैसे needle, syringe, scalpel, blades ETC। इनका ट्रीटमेंट कैसे करते हैं? By the autoclave, microwave, chemical treatment and destruction and shredding. जो भी शार्प इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनको डिस्ट्रक्शन मतलब तोड़ दिया जाता है, श्रेडिंग मीन्स भी तोड़ना ही होता है। जो नीडल्स वगैरह है, टिप कटर के द्वारा नीडल की टिप को कट कर दी जाती है, उसी प्रकार से इन शार्प इंस्ट्रूमेंट्स को डिस्ट्रक्ट करके या श्रेडिंग करके ट्रीट करते हैं। नेक्स्ट है ब्लैक। इसके अंदर डिस्कार्डेड मेडिसिन्स या साइटोटॉक्सिक ड्रग्स, इंसिनरेशन आस या केमिकल वेस्ट इंक्लूड किए गए हैं। या ये जो वेस्ट है, discarded medicine, cytotoxic drugs, incineration ash, chemical waste, वो कलेक्ट करते हैं हम ब्लैक कलर में। इन वेस्ट प्रोडक्ट्स को ट्रीट किया जाता है dispose in a secured landfills, मतलब इनको दफना कर इनको ट्रीट किया जाता है। ये थे कुछ colour code with segregation of BMW। चलिए एक दो इमेज और देख लेते हैं, क्योंकि इमेज बेस्ड का ज़माना है। ये है डबल चैम्बर्ड इंसिनरेटर। नेक्स्ट ये है इंसिनरेटर आस डिस्पोजल। जो भी जली हुई राख होती है उनको यहाँ पर डिस्पोज किया जाता है। ये एक सिक्योर्ड लैंडफिल्स होता है, हर जगह नहीं होता है, इनको एक पर्टिकुलर जगह पर
बनाया जाता है। ये था आज का टॉपिक Biomedical waste management. अब आगे दो क्वेश्चन दिए हुए हैं, आप पढ़ लीजिए, आपको इजीली समझ में आ जाएगा जो कंपटीशन में पूछे गए हैं। एम्स भुवनेश्वर 2019 में पूछा गया क्वेश्चन है। एक और क्वेश्चन जो आगे की ओर आएगा वो एम्स, एम्स नागपुर 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। आप दोनों क्वेश्चन पढ़ लीजिए। कुछ ऐसे क्वेश्चंस आपके सामने होंगे जब आप कंपटीशन एग्ज़ाम दोगे उस समय। ये था आज का टॉपिक Biomedical waste management. बहुत ही अच्छा टॉपिक था, हर कंपटीशन एग्ज़ाम में पूछा जाने वाला टॉपिक है। आप अच्छे से देखें, सुने और समझे। अच्छे से समझोगे तो आप अच्छे से क्वेश्चन को सॉल्व करोगे, आपके कोई डाउट नहीं होगा। चलिए फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ कल। Thank you very much.